जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 जनवरी और 6 जनवरी 2023 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इन दो दिनों में होने वाले हर एक बदलाव, हर एक परिवर्तन के बारे में, उनसे पड़ने वाला प्रभाव आपकी दिनचर्या को, आपके प्रेम जीवन को, आपके करियर को, व्यवसाय को, दुकानदारी को कैसे प्रभावित करेगा, हर चीज के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 5 जनवरी का दिन गुरुवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। इस दिन मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। शुक्ल नाम का योग सुबह साढ़े सात तक है, जिसकी जो स्वामी पार्वती होती हैं। उसके बाद ब्रह्म नाम का योग बन जाएगा। चंद्रमा राशि बदलकर मिथुन राशि में आ चुके हैं। सुबह आठ बजकर छह मिनट पर सूर्य धनु राशि पूर्व साढ़ा नक्षत्र में है। इस दिन रवि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। उसके बाद 6 जनवरी का दिन, ये शुक्रवार का दिन है और पूर्णिमा तिथि है। ये पूर्णिमा पौष मास की पूर्णिमा और साल की पहली पूर्णिमा तिथि है। इस दिन आद्रा नक्षत्र है। ब्रह्म नाम का योग सुबह आठ ग्यारह तक, उसके बाद इंद्र नाम का योग लग जाएगा। चंद्रमा मिथुन राशि में है, सूर्य धनु राशि में है, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, जो पूरा दिन बनेगा और अगले दिन भी बनेगा। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। तो ये हो गई है हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये जो दिन है दोनों, ये आपके लिए कैसे रहेंगे। तो पहले हम बात करेंगे 5 जनवरी के बारे में। चंद्रमा को अगर आप देखें तो चंद्रमा मिथुन राशि में आ चुके हैं। आपके 11वें भाव में चंद्रमा की स्थिति है और 11वां भाव कौन सा होता है? लाभ का भाव कहा जाता है 11वां भाव। लाभ के भाव में चंद्रमा एकदम अच्छी स्थिति में है, कोई ग्रह उनको पीड़ित नहीं कर रहा है और चंद्रमा मन के कारक हैं, तो आपके लाभ भाव को ये बड़ी उचित दृष्टि से देखने वाले हैं। तो आपके लिए ये दिन रहेगा कि आपके लिए लाभ की उम्मीदें ज्यादा हो जाएंगी। साथ में गुरुवार का दिन भी है, ब्रह्म नाम का योग भी बना हुआ है और ये दिन सिंह राशि के लोगों के लिए अपने कामकाज से, अपने व्यापार से, अपनी दुकानदारी से, यानी जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां से धन लाभ के लिए अच्छे संकेत दे रहा है।
इस दिन माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। इस दिन कार्य क्षेत्र में अगर हम देखें तो आपका जो जो आप नौकरी करते हैं, जहां भी आप नौकरी करते हैं, वहां आपके सहयोगियों से आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी। आज ऑफिस का माहौल बहुत अच्छा रहेगा, जहां काम करने में आपको अच्छा लगेगा, पॉजिटिविटी आपको दिखाई देगी हर तरफ। और जब आप पॉजिटिव होते हैं तो काम अपने आप कैसे हो जाता है, कैसे आप पूरे दिन को ऐसे निकाल देते हैं, आपको पता नहीं चलता है। जो खुद का काम करते हैं, खुद की दुकानदारी करते हैं, खुद का व्यवसाय चलाते हैं, चाहे वो छोटा ही क्यों ना हो, उनके लिए भी आज स्थितियां अच्छी हैं, क्योंकि चंद्रमा पीड़ित नहीं है। साथ में आपकी राशि के स्वामी भी अस्त बुध के साथ बुधादित्य राजयोग बनाकर बैठे हुए हैं। और ये जो बुधादित्य राजयोग है, ये व्यापारियों के लिए अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन काबिल तारीफ होने वाला है। आज आपका मन एकदम एकाग्रता से भरा रहेगा, यानी इतना एकाग्र रहेगा कि आप पूरी तरह से अपनी पढ़ाई के प्रति समर्पित रहेंगे। और जो हायर एजुकेशन से जुड़े लोग हैं, वो किसी न किसी चीज की अगर कहीं आप तैयारी कर रहे हैं एडमिशन के लिए, या फिर आप तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो आपको कोई अच्छी खबर आपको सुनने को मिल सकती है। हो सकता है आपके एडमिशन की बातें शुरू हो जाएं, आपके एडमिशन की जो जहां आप चाहते थे वहां हो जाए, तो उसके लिए भी अच्छा दिन है। प्रेम जीवन के मामले में अच्छा दिन है, दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, जीवन साथी के साथ बॉन्डिंग अच्छी रहेगी। अगर जीवन साथी आपकी आ, किसी तरह के आ, ब्यूटी प्रोडक्ट्स से जुड़े काम करते हैं या फिर डिजाइनिंग से जुड़े काम करती हैं, तो उनके लिए आज का दिन बहुत अधिक अच्छे फल देने वाला रहेगा। उनका काम आज बड़ी तेज गति पकड़ेगा, कुछ अच्छे डील्स उनको मिल सकती हैं, अच्छे आ, अच्छे क्वांटिटी में आज आपको लाभ प्राप्त होने की उम्मीदें बनती हुई दिखाई दे रही हैं। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है ना, ये आपके लिए बहुत ही सुंदर दिन होने वाला है। अब बात कर लेते हैं 6 जनवरी के बारे में। 6 जनवरी सर्वार्थ सिद्धि योग है, साल की पहली पूर्णिमा तिथि, जिसको पौष पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। और ये दिन माँ लक्ष्मी के लिए बहुत ही उत्तम है, माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। साथ में शुक्रवार का दिन भी है, तो शुक्रवार का दिन भी माँ लक्ष्मी को समर्पित है। तो बहुत अच्छा संयोग बन गया है और सर्वार्थ सिद्धि योग तो दिन को सिद्ध बना ही रहा है। तो इस दिन का उपयोग आप अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए भी कर सकते हैं और साथ में माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद इस दिन आप प्राप्त कर सकते हैं। साल की पहली पूर्णिमा के दिन उत्तम पूर्णिमा है ये। चंद्रमा मिथुन राशि में ही विराजमान है, यानी आपके लाभ भाव में बैठे हैं। साथ में आपकी राशि के स्वामी सूर्यदेव जो धनु राशि में विराजमान है, मकर राशि में शुक्र विराजमान है और गुरु बृहस्पति ये अपनी राशि मीन राशि में विराजमान है। अगर आप हर एक ग्रह की स्थिति देखें तो हर एक ग्रह की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है, जो इस दिन को आपके लिए उत्तम बना रही है। थोड़ी सी पूजा करके, थोड़े से उपाय करके आप माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा से अपने जीवन की हर एक तकलीफ को दूर कर सकते हैं। उपायों के बारे में हम जरूर जानेंगे कि क्या आपको उपाय करने हैं। दिन की अगर बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा दिख रहा है, स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं होगी और स्वास्थ्य अच्छा होगा तो एनर्जी बरकरार रहेगी और अपने हर एक काम पर आप पूर्ण रूप से ध्यान दे पाएंगे। इसके अलावा कामकाजी जीवन अच्छी गति से चलेगा। प्रेम जीवन में थोड़ी सावधानी जरूर रखनी है, क्योंकि यहाँ प्रेम जीवन के मामले में आज प्रेमी से नोकझोंक की स्थिति बन सकती है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको कंट्रोल करना होगा। बाकी पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, आपके अपनों के साथ आपकी बॉन्डिंग अच्छी रहेगी, माता पिता के साथ अच्छा समय बीतेगा। शाम के समय घर परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम का योग भी बना हुआ है, कोई मांगलिक कार्यक्रम भी हो सकता है जिससे आपके जो घर की एनर्जी है वो पॉजिटिव रहेगी, सकारात्मक रहेगी। तो ये दिन आपके लिए अच्छा है। चलिए अब मैं उपायों के बारे में बताती हूँ क्या उपाय आपके लिए अच्छे रहेंगे। अगर आप धन संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको धनवान बनने के लिए माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाना चाहिए। जो दूध और चावल की खीर बनाते हैं वो आप बनाएं, माँ लक्ष्मी को भोग लगाएं, उसके बाद प्रसाद के रूप में खुद भी ग्रहण करें, क्योंकि माँ लक्ष्मी को खीर बहुत प्रिय होती है, इसलिए इस कार्य को करें। और माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप अष्टलक्ष्मी स्तोत्र का पाठ भी आज कर सकते हैं। आज पूर्णिमा के दिन इस स्तोत्र का पाठ करना बहुत उत्तम रहेगा। एक कार्य और करें, पीपल के पेड़ पर आज जल जरूर अर्पित करें और थोड़ी सी मिठाई भी वहीं अर्पित करते हैं। कहते हैं कि अगर इस कार्य को करते हैं तो आपका वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि आती है, आपके पारिवारिक जीवन बहुत ही उत्तम बन जाता है, खुशियों से परिपूर्ण होता है। हर एक दुख को माँ लक्ष्मी हर लेती हैं और धन संपदा भी देती हैं। तो इस दिन अच्छा है, इस दिन की शुरुआत और अंत आपके हाथों में है कि आप कितने अच्छे तरीके से कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।